हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल्स में। दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल्स देख रहे हैं, नेशनल स्कॉलरशिप 2022 से 23 ऑनलाइन अप्लाई शुरू हो गया है। तो दोस्तों हाँ बिल्कुल सही आप लोग देख रहे हैं कि इसका नेशनल स्कॉलरशिप 2022 से 23 के लिए जो है ऑनलाइन अप्लाई शुरू हो गया है। तो चलिए जानते हैं इसके लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी है, क्या-क्या क्राइटेरिया है, क्या-क्या हमें करना होगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेगा। तो आप लोग जैसा देख रहे हैं कि यह साइट्स ओपन हो गया है, पंद्रह तारीख से यह साइट ओपन हो गया है। यहाँ पे आप यहाँ से नया रजिस्ट्रेशन चालू कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि हमें आखिर पहले कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा, उसके बाद हम बताएंगे। यह जो एलिजिबिलिटी है किस किस के लिए है, तो यह प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप यानी कि जो टेंथ यानी दसवां से पहले का, नौवीं का हो या दसवीं का छात्र है उसके लिए भी है, और या पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप यानी कि जो दसवीं के बाद का छात्र है, ग्यारहवीं हो, बारहवीं हो या उससे ऊपर के छात्रों के लिए I T I, B S C, B com, B tech, medical या पॉलिटेक्निक डिप्लोमा के जो स्टूडेंट होंगे उन सभी के लिए भी है। जो तकनीकी छात्र है उसके लिए भी और व्यावसायिक पाठ्यक्रम से जुड़े हैं उन सभी के लिए पोस्ट मैट्रिक का फॉर्म का ऑनलाइन अप्लाई शुरू हो गया है। तो चलिए जानते हैं कि इसमें आखिर हम लोग को लगेगा क्या क्या। तो इसमें सबसे पहले आप लोग को जो एजुकेशनल डॉक्यूमेंट है सभी स्टूडेंट का वो लगेगा, बैंक का अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड और ब्रांच नेम ये लगेगा। और आगे जो है और जहाँ पर जो प्री मैट्रिक की बात, यहाँ पर प्री मैट्रिक के लिए लिखा गया है कि जो स्टूडेंट को अपना बैंक अकाउंट नहीं होगा वो अपने पिताजी का दे सकते हैं, पिताजी का या कोई भी माता हो उनका दे सकते हैं। और parents account number can only be use against scholarship application maximum two children. और जो पिता का जो होगा कम से कम दो ही छात्रों के लिए एलिजिबल है, दो से अधिक छात्रों के लिए पिता या माता जी का जो है अकाउंट नंबर अप्लीकेबल होगा, दो ही के लिए, उससे ज़्यादा के लिए नहीं होगा। और आधार नंबर स्टूडेंट का लगेगा, Aadhaar number of the student. अगर आधार नंबर अवेलेबल नहीं है तो बोनाफाइड सर्टिफिकेट स्टूडेंट का मिलता है कॉलेज या स्कूल से, तो वहाँ से आप बनवा सकते हैं बोनाफाइड सर्टिफिकेट अगर आधार नंबर नहीं है तो। Aadhaar enrolment ID, scan copy, bank passbook, इस सब का आधार का जो इनरोलमेंट आईडी होता है वो लगेगा, स्कैन कॉपी बैंक का पासबुक। और सभी जो क्लास टेंथ या जो प्रीवियस पास किए हैं उसका भी लगता है। यहाँ पे एक मैंने मेंशन करना भूल गया है, जो प्रीवियस ईयर आपने पास किया, पिछले साल जो पास किए हैं उसका सर्टिफिकेट लगता है, उसी बेसिस पे भरना होता है। तो दे, चलिए दिखाते हैं कि आप पंद्रह तारीख से जो ये चा, अप्लाई चालू हुआ है आखिर किस लिए है। तो ये जो लिखा है registration is open for application A Y दो हज़ार बाईस से तेईस फ्रॉम चौदह अप्रैल दो हज़ार बाईस यानी कि अगले दिन से ऑनवर्ड चौदह तारीख के बाद से। या किस किस के लिए, तो प्री मैट्रिक जो मैंने बताया था कि टेंथ से पहले का होगा, नाइन और टेन वाले के लिए बस। और post matric scholarship scheme to the student belonging to schedule caste for study, जो कि बिलोंग करते हैं किससे, शेड्यूल कास्ट से।
और यह किसके द्वारा चालू किया गया था? डिपार्टमेंट ऑफ सोशल जस्टिस लिखा गया, department of social justice and empowerment, ministry of social justice empowerment यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। यह भारत सरकार के द्वारा चालू किया गया है। तो मैं इस वीडियो में बस इतना ही बताना चाहता हूँ कि यह प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक जो नेशनल स्कॉलरशिप है उसका ऑनलाइन अप्लाई शुरू हो गया है, तो आप लोग भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों।